है फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने इस चैनल में। तो फ्रेंड्स, आप आज का जो वीडियो है आपके लिए बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट है, काफ़ी परीक्षाओं में पूछने वाला ये वीडियो जो क्वेश्चन है। तो क्या है आपका बायो सेवर्ट का नियम जो है, विद्युत धारा अवयव के कारण चुंबकीय क्षेत्र बायो सेवर्ट का नियम। तो ध्यान से देखेंगे इस वीडियो को, अगर वीडियो अच्छी लगे तभी लाइक करना और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की वीडियो आपको अपडेट मिलती रहे। तो देखेंगे बायो सेवर्ट का नियम क्या होता है, बायो सेवर्ट का नियम क्या होता है उसको मैं पहले डिफाइन करता हूँ, ठीक है। तो मान लीजिए कि माना एक चालक तार एक्स वाई है, माना एक चालक तार जो कि ये एक्स वाई चालक तार है जिसमें धारा आई प्रवाहित हो रही है, ठीक है, जिसमें धारा क्या हो रही है, आई प्रवाहित हो रही है। इस इसमें धारा क्या हो रही है, ये धारा आई प्रवाहित हो रही है। माना चालक तार एक्स वाई के अल्पांश लंबाई डी एल, यानी जो इसकी लंबाई अल्पांश लंबाई यानी डी एल है, ठीक है, किसी बिंदु आर मीटर की, जो आर यहाँ से आर मीटर की दूरी पर दूरी पर दूरी पर बिंदु जो चालक तार के साथ थीटा कोण बनाते हैं, यानी जो यहाँ के चालक तार के साथ थीटा कोण बनाता है, बना रहा है, उसी बिंदु P पर, यानी यहाँ पर बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता dB ज्ञात करना है, ठीक है। तो हम इसको पूरे इसका फुल डेरिवेशन आपको बताने वाले हैं, ध्यान से देखेंगे और पूरे अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख लेंगे, माना एक चालक तार एक्स वाई है जिसमें धारा आई प्रवाहित हो रही है। माना चालक तार एक्स वाई के अल्पांश लंबाई डी एल के किसी बिंदु आर बिंदु आर मीटर की दूरी पर बिंदु जो चालक तार के साथ थीटा कोण बना रहा है उसी बिंदु पर बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता dB ज्ञात करना है, ठीक है। तो बायो सेवर्ट के नियमानुसार यहाँ पर देख लेंगे कि बायो सेवर्ट के नियमानुसार dB proportional dL, dB proportional dL जो कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका हो जाएगा, ठीक है, और dB प्रोपोर्शनल आई जो कि इक्वेशन नंबर सेकेंड हो जाएगा। ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट और काफ़ी आसान है, आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। dB प्रोपोर्शनल आई हो जाएगा सेकेंड इक्वेशन और dB proportional sine theta, theta sine theta ले लिया है यहाँ पर, जो कि इक्वेशन नंबर थर्ड हो जाएगा। और यहाँ पर हो जाएगा dB proportional one upon R square, ठीक है, वन अपन आर स्क्वायर हो जाएगा, जो कि इक्वेशन नंबर फोर्थ हो जाएगा। अब यहाँ पर देख लेंगे कि समीकरण समीकरण एक दो तीन व चार से, यानी एक समीकरण एक और दो तीन चार से हम क्या लिखेंगे यहाँ पर कि dB प्रोपोर्शनल dl, यानी dB proportional dL into I, I into sine theta into I.
one upon R square, ठीक है। अब आगे देखें, यहाँ पर जब करेंगे हम इसको हल करेंगे तो डी बी प्रोपोर्शनल आपका हो जाएगा I into D L into sine theta upon R square हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, D B proportional I into D L into sine theta upon R square, ठीक है। अब आगे देखेंगे जब हम इसको हल करेंगे कि D B equal to mu zero, ये म्यू है, mu zero upon four pi और यहाँ पे इंटू में हो जाएगा I into D L sine theta upon R square. अब यहाँ पर देखेंगे कि म्यू जीरो क्या होता है, जहाँ म्यू जीरो एक नियतांक लगा दिए, जो ये है म्यू जीरो एक नियतांक है, इस इसे निर्वात चुंबकीयशीलता कहते हैं। क्या कहते हैं, इसे निर्वात चुंबकीयशीलता कहते हैं। और mu zero upon four pi का जो मान होगा दस पावर माइनस सात प्रति न्यूटन प्रति एम्पियर स्क्वायर होता है, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले नए टॉपिक के साथ, तब तक बने रहिए मेरे इस चैनल पर। बहुत बहुत।